यह कहानी समाज के उस हिस्से को सामने रखती है जो अंधविश्वास के चलते जीवन को बर्बाद तक कर सकते हैं, पर बदलने को तैयार नहीं होते। हालाँकि कहानी में नए और पुराने विचार एक दूसरे के आड़े आते रहते हैं। मूल रूप से यह कहानी बांग्ला में 1899 में लिखी गई थी। 1960 में satyajit ray ने Sharmila Tagore और Soumitra Chatterjee को मुख्य भूमिका में लेकर इसे बांग्ला भाषा में बड़े पर्दे पर उतारा था। यह satyajit ray की बेहतरीन फिल्मों में से एक फिल्म है। इसका हिंदी अनुवाद हम आज प्रस्तुत कर रहे हैं। अगर अनुवाद में कोई त्रुटि हो तो उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे। आइए सुनते हैं Devi. मेरा नाम है मनीषा और आप मुझे सुन रहे हैं Katha Kahaani Kavya पर। फरवरी की लंबी रात भोर नहीं होने दे रही थी। उमा प्रसाद जाग गए। उन्होंने रजाई के अंदर अपनी पत्नी को ढूंढा, लेकिन वह नहीं मिली। आखिरकार उनके हाथ ने ढूंढते ढूंढते उनकी सोलह वर्षीय पत्नी को रजाई की गर्माहट के बाहर बिस्तर के एक कोने में सिकुड़े हुए पाया। वो धीरे धीरे अपनी सोई हुई पत्नी की ओर खिसके और धीरे से उसे रजाई वापस उड़ा दी। अपने हाथ से उसके पैरों को छूकर सुनिश्चित कर लिया कि वे भी पूरी तरह से ढके हुए हैं। उमा प्रसाद कुछ बीस एक साल के थे। उन्होंने हाल ही में संस्कृत में महारत हासिल की थी और अब उनका ध्यान फारसी की ओर लगा हुआ था। उनकी माँ का निधन हो गया था और उनके पिता एक विद्वान व्यक्ति और देवी काली के बहुत बड़े भक्त थे। साथ ही वह गाँव के अत्यधिक सम्मानित जमींदार भी थे। कई लोगों का मानना था कि उमा प्रसाद के पिता काली किंकर रे आध्यात्मिक रूप से प्रबुद्ध व्यक्ति थे, जिन्हें व्यक्तिगत रूप से स्वयं काली ने आशीर्वाद दिया था। हर ग्रामीण, चाहे वह किसी भी उम्र का हो, उनका उतना ही सम्मान करता था जितना वे अपने देवताओं के लिए करते थे। उमा प्रसाद ने हाल ही में नवविवाहित जीवन के मादक रोमांस का आनंद लेना शुरू किया था। हालाँकि उनकी शादी को कम से कम पाँच या छह साल हो चुके थे। कुछ समय पहले ही उन्हें अपनी पत्नी की अतरंग संगति का सुख प्राप्त हुआ था। उसका नाम दयामोई था। उमा प्रसाद ने हल्के से अपनी पत्नी की कमर पर हाथ रखा तो पाया कि वह ठंडी हो गई थी। बहुत सावधानी से उन्होंने उसके चेहरे को चूमा। देखते ही देखते उसकी सांस लेने की गति बदल गई। उमा प्रसाद ने महसूस किया कि उनकी पत्नी अब जाग चुकी है। उन्होंने धीरे से उसका नाम पुकारा, दया। दया ने लंबा खींचते हुए और प्यार भरे स्वर में कहा।
क्या क्या तुम जाग रही हो? दया ने निगलते हुए कहा, नहीं, मैं सो रही हूँ। उमा प्रसाद ने प्यार से अपनी पत्नी को अपने सीने से लगा लिया और कहा, अच्छा तुम सो रही हो, है ना? मुझे हैरानी है कि अभी अभी किसने जवाब दिया। दया को तुरंत अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने कहा, मैं पहले सो रही थी और फिर मैं जाग गई। उमा प्रसाद ने नटखट स्वर में पूछा, कब जागी तुम? आप कब सोचते हैं? बस तभी। वास्तव में जब मुझे नहीं पता। दया ने अपने पति के गर्म जोशी भरे आलिंगन से बाहर निकलने की व्यर्थ कोशिश की। कुछ समय के लिए दया शर्म के मारे बोल नहीं पाई कि वह कब उठी, लेकिन उमा प्रसाद सीधे जवाब के अलावा कुछ भी नहीं सुनना चाहते थे। कुछ पलों के बाद उसने हार मान ली और कहा, ठीक तभी जब आपने, और रुक गई। जब मैं क्या? जब आपने मुझे चूमा। अब खुश? उफ। भोर की फीकी रोशनी आने में अभी कुछ घंटे बाकी थे। दंपत्ति ने बात करना शुरू किया। अधिकांश बातचीत का कोई मतलब नहीं था, जैसा कि अक्सर प्रेमियों के बीच बातचीत के मामले में होता है। यह ध्यान रखना दिलचस्प है कि सैकड़ों साल पहले हमारे पूर्वजों के पूर्वज भी अपनी युवावस्था में आज की तरह ही बेचैन और रोमांस में उतने ही चंचल थे। धर्म और दर्शन में इतनी गहरी जड़ें रखने वाले परिवार से आने के बावजूद युवा उमा प्रसाद ने एक बार भी अपनी युवा पत्नी के मामलों का उल्लेख नहीं किया था। कुछ देर तक मीठी मीठी बातें चलती रही। तब उमा प्रसाद ने कहा, मैं पश्चिम में नौकरी करने जा रहा हूँ। आपको नौकरी करने की क्या ज़रूरत है? आपको कोई समस्या नहीं है। मैंने कभी किसी जमींदार के बेटे को नौकरी करते हुए नहीं सुना। मुझे समस्या है। क्या समस्या है? यदि आप मेरी समस्याओं को समझ सकती तो वे पहली बार में समस्याएँ नहीं होती। दया हैरान थी। उसने सोचने की कोशिश की, लेकिन समझ नहीं पा रही थी कि उसका पति किन समस्याओं की बात कर रहा है। उसने शरारती स्वर में कहा, क्या आप परेशान हैं क्योंकि आपकी पत्नी आपकी उम्मीदों पर खरी नहीं उतर रही है? दया अच्छी तरह जानती थी कि उसकी टिप्पणी उसके पति को परेशान करेगी। जैसी उम्मीद थी, उमा प्रसाद ने बदला लेने के लिए उसके चेहरे पर चुंबनों की बौछार लगा दी।
मुझे चिंता है और यह तुम्हारे बारे में भी है। मैं तुम्हें दिन में नहीं मिल पाता। रात में तुम्हारे साथ रहना मेरे लिए पर्याप्त नहीं है। मैं पश्चिम में एक नौकरी लूँगा जहाँ दिन भर और रात भर सिर्फ़ तुम और मैं ही रहेंगे। यदि आप नौकरी करते हैं तो आप दिन के समय मेरे साथ कैसे रहने की उम्मीद करते हैं? काम पर जाने के लिए आपको मुझे घर पर छोड़कर जाना होगा। मैं काम पर जाऊँगा, लेकिन बहुत जल्दी लौटूँगा। दया ने सोचा कि यह संभव हो सकता है, लेकिन रास्ते में बहुत सी रुकावटें थीं। वे मुझे आपके साथ नहीं जाने देंगे। मैं तुम्हें यहाँ से नहीं ले जाऊँगा। जब तुम अपने माता पिता से मिलने जाओगी तो मैं आऊँगा और हम वहाँ से भाग जाएँगे। <laughs> दया हंस पड़ी। ये एक मज़ेदार विचार था। और हम वहाँ कब तक रहेंगे? कई साल। दया मुस्कुरा रही थी, लेकिन उसे अचानक कुछ याद आया। मुझे नहीं लगता कि मैं कई सालों तक खोका से दूर रह पाऊँगी। उमा प्रसाद ने अपनी पत्नी के गाल पर अपना गाल रखा और उसके कानों में फुसफुसाया। तो तुम अपने लिए खोखा क्यों नहीं बनाती? इसे दया शर्मा गई, लेकिन कमरे में अंधेरे की वजह से उसके पति का इस पर ध्यान नहीं गया। खोखा कोई और नहीं, बल्कि उमा प्रसाद के बड़े भाई तारा प्रसाद का इकलौता पुत्र था। उमा प्रसाद कई वर्षों से परिवार में सबसे छोटे होने के कारण सबके स्नेह के पात्र रहे थे। उसके बड़े होने के बाद बहुत दिनों तक घर में कोई बच्चा नहीं था। स्वाभाविक रूप से खोका अब सबकी आँखों का तारा था। खोका की माता हर सुंदरी को अपने पुत्र पर गर्व था। दया ने कहा, मैं हैरान हूँ कि आज खोका मेरे पास क्यों नहीं आया। हर सुबह खोका अपनी प्यारी चाची के पास आता था। यही उसकी दिनचर्या थी। हालाँकि घर में नौकरों की कोई कमी नहीं थी, लेकिन दया रोज के ज़्यादातर काम खुद करती थी। उसके ससुर की दैनिक पूजा और प्रसाद की व्यवस्था विशेष रूप से उसके नियंत्रण में थी। लेकिन दिन में अपनी व्यस्तता के बावजूद वह खोका को एक मिनट के लिए भी अपनी नज़रों से ओझल नहीं होने देती थी। खोका भी अपनी चाची के अलावा किसी और को नहाने के बाद अपने बाल नहीं सुखाने देता था या अपनी आँखों में काजल नहीं लगाने देता था। जब तक कि चाची गिलास को उसके होंठों पर नहीं रखती थी, वह अपना दूध खत्म करने से इनकार कर देता। दयामयी उसे सुलाने के लिए देर रात तक उसके कमरे में रुकी रही, लेकिन सुबह सुबह खोका अपनी प्यारी चाची के पास जाने की मांग करके उठकर रोने लगता। अक्सर खोका की ऐसी अनुचित मांगों के कारण अपनी माँ से एक या दो थप्पड़ मिलते थे, लेकिन यह कहने की ज़रूरत नहीं थी कि इस तरह की सज़ा के बाद उसकी मांगें और तेज हो गईं।
फिर खीज और नींद के मारे कुछ सोचने में असमर्थ हरसुंदरी खोका को दया के कमरे में ले जाती और उसे अपने दरवाजे के बाहर यह कहते हुए छोड़ देती, दया, ये रहा तुम्हारा खोका। ज़्यादातर दिनचर्या को अच्छी तरह से जानते हुए दया अपने बिस्तर में जागी हुई होती थी और दौड़ कर दरवाज़ा खोलने आती और रोते हुए बच्चे को अपनी गोद में ले लेती। फिर वह खोका को कुछ मिठाइयाँ देती, जिन्हें खुशी में जल्दी जल्दी खाकर वह शांति के साथ अपनी चाची की गोद में सो जाता। लेकिन आज खोका अभी तक नहीं आया था और दया चिंतित थी। मुझे उम्मीद है कि बच्चा बेचारा ठीक होगा, उसने उमा प्रसाद से कहा। उमा प्रसाद ने कहा, मुझे लगता है कि अभी काफ़ी जल्दी है, मैं देखता हूँ। उमा प्रसाद ने उठकर खिड़की खोली। बाहर आम और नारियल के पेड़ों से भरा एक विशाल बाग था। चाँद अभी अस्त नहीं हुआ था, लेकिन जल्द ही हो जाएगा। दया आई और अपने पति के पास खड़ी हो गई और कहा, अभी बहुत देर नहीं हुई है। खुली खिड़की से सर्द सर्द हवा चली। कोमल चांदनी में एक दूसरे को निहारते हुए युवक और उसकी खूबसूरत पत्नी कई मिनट तक वहीं खड़े रहे। दया ने कहा, मैं थोड़ा परेशान हूँ, खोखा अभी तक नहीं आया है। उमा प्रसाद ने कहा, अभी उसके आने का समय नहीं हुआ है, वह शायद सो रहा होगा। मुझे पता है कि तुम क्यों परेशान हो। क्यों? क्योंकि मैंने कहा था कि मैं पश्चिम की तरफ़ जाऊँगा, इसलिए। उमा प्रसाद ने पत्नी को अपनी ओर खींचा। दया ने आह भरी और धीरे से कहा, पता नहीं क्या सोचूं। मुझे ऐसा क्यों लगता है कि मैं आपको दोबारा नहीं देख पाऊँगी। बाहर चांदनी धीरे धीरे फीकी पड़ रही थी। उनकी पत्नी की बातों से उमा प्रसाद के गालों का रंग भी फीका पड़ गया। वे काफ़ी देर तक वहीं खड़े रहे। समय के साथ पेड़ों और पौधों को ठंडे अंधेरे में छोड़कर चंद्रमा अस्त हो गया। दंपत्ति अपने बिस्तर पर लौट आए। कुछ देर बाद पक्षियों के चहकने की आवाज़ सुनाई दी। उमा प्रसाद और दया एक दूसरे की बाहों में सो गए। धीरे धीरे सूरज की कोमल किरणें खिड़कियों के छोटे छोटे छिद्रों से कमरे में प्रवेश कर गईं। दंपत्ति अभी भी गहरी नींद में थे। अचानक उमा प्रसाद के पिता ने उन्हें दरवाजे के बाहर से बुलाया। उमा! दया सबसे पहले जागी थी। उसने अपने पति को धक्का दिया। काले किंकर ने फिर पुकारा, उमा!
उनकी आवाज़ कांप रही थी, इतनी कि उसे पहचानना मुश्किल था। उमा प्रसाद जानते थे कि उनके पिता अक्सर ऐसे समय में उन्हें आवाज़ नहीं लगाते थे और उनकी आवाज़ क्यों कांप रही थी। उमा प्रसाद ने झट से दरवाज़ा खोला। काली किंकर ने अपनी दैनिक पूजा के दौरान पहने हुए लाल वस्त्र पहने हुए थे। वे इतनी सुबह क्यों तैयार थे? अन्य दिनों में वह इस पोशाक को तब तक नहीं पहनते थे जब तक कि वह नदी में अपना दैनिक स्नान नहीं कर लेते। दरवाज़ा खुलते ही काली किंकर ने अपने बेटे से पूछा, उमा, मेरी बहू कहाँ है? उनके स्वर में एक अचूक तीक्ष्णता थी। उमा प्रसाद ने कमरे में देखा, दया बिस्तर छोड़कर दरवाजे से कुछ दूरी पर खड़ी हो गई थी। काली किंकर ने भी उसे देखा था। वह कमरे में घुसे और सीधे अपनी बहू के पास चले गए। इसके बाद उन्होंने उसके सामने नतमस्तक किया। उमा प्रसाद अवाक रह गए। दयामयी अपने पूज्य ससुर के इस अजीब तरह के व्यवहार पर उतनी ही हैरान थी। अपना प्रणाम करने के बाद काली किंकर ने अपनी हथेलियों को एक साथ रखा और कहा, माँ, आज मैं वास्तव में तृप्त महसूस कर रहा हूँ, लेकिन तुमने मुझे अभी तक बताया क्यों नहीं माँ? उमा प्रसाद ने कहा, बाबा। काली किंकर, बेटा उसके सामने अपना सिर झुकाओ और उसके पैर छुओ। उमा प्रसाद, बाबा क्या तुम पागल हो? क्या कह रहे हो तुम? नहीं बेटा, मैं पागल नहीं हूं। मैं बहुत अंधा हुआ करता था, लेकिन आज मैंने रोशनी देखी है। धन्यवाद, उसका धन्यवाद। उमा प्रसाद को पता नहीं था कि उनके पिता क्या कह रहे हैं। उन्होंने पूछा, बाबा आप किस बारे में बात कर रहे हैं? काली किंकर ने कहा, उमा, मैं सचमुच भाग्यशाली हूं। आज हमारे परिवार पर ईश्वरीय कृपा हुई है। मुझे बचपन में काली की पूजा करने की दीक्षा दी गई थी और उन सभी वर्षों की पूजा और भक्ति आज रंग लाई है। पवित्र माँ काली देवी ने स्वयं मेरी बहू के नश्वर रूप में मेरे घर में अवतार लिया है। कल रात माँ ने स्वयं मुझे स्वप्न में एक संदेश दिया। मैं सचमुच धन्य हूँ बेटा। कुछ ही क्षणों में मांस मज्जा वाली दयामयी को देवी का रूप बना दिया गया। अगले तीन दिनों में यह बात दूर दूर तक फैल गई। प्रसिद्ध जमींदार काली किंकर राय के घर में स्थापित देवी की एक झलक पाने के लिए सैकड़ों भक्त दूर दूर के अन्य गांव से लंबी यात्रा करके आने लगे।
सभी अनुष्ठानों के साथ अपने देवता को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए एक अमीर जमींदार आमतौर पर जैसे नियोजित होता था, वैसे ही दयामयी की वास्तव रूप में पूजा की जाती थी। अगरबत्ती जलाई जाती, फूल और फल चढ़ाए जाते और उसके ठीक सामने कई मेमनों की बलि दी जाती। अचानक और अप्रत्याशित रूप से सभी के इतना अधिक ध्यान का केंद्र बनकर दयामयी लगातार रोती रहती। वह मुश्किल से खाती या सो पाती थी। वह डर और सदमे की ऐसी स्थिति में थी कि पुरुषों के सामने अपने सिर और चेहरे को ढकने की प्रचलित मर्यादा को पूरी तरह से भूल गई थी। दिन भर वह भावहीन आंखों से बस अनजान चेहरों को देखती रहती, शायद ही कुछ बोलती थी और जब कुछ कहती थी तो बस बुदबुदाती थी। उसकी सुर्ख लाल आंखें लगातार रोने से सूज गई थी और उसके कपड़े अस्त व्यस्त हो गए थे। रात के अंधेरे में प्रार्थना कक्ष के कोने में एक छोटा सा दिया मंद मंद जल रहा था। रेशमी कपड़े से ढके एक मोटे गद्दे पर दयामयी लेटी थी। उसका शरीर एक कंबल से ढका हुआ था। दरवाजा बंद नहीं था और इसे धीरे से खोलकर उमा प्रसाद कमरे में घुस गया जैसे कोई चोर घुस रहा हो। अंदर जाते ही उसने दरवाजा बंद कर लिया। उमा प्रसाद आकर अपनी पत्नी के बिस्तर के पास बैठ गया। वह तीन दिनों में पहली बार उससे मिल रहा था। दयामयी जाग रही थी। पति को देखकर वह बिस्तर पर बैठ गई। उमा प्रसाद ने कहा, दया, तुम्हें क्या हो गया है? आह! तीन लंबे दिनों के बाद उसके पति के उन स्नेहपूर्ण शब्दों ने उसकी समाधि जैसी अवस्था को तोड़ दिया और सोलह वर्षीय लड़की ने अपना चेहरा अपने पति के सीने में छिपा लिया। उमा प्रसाद ने व्यथित स्वर में दोहराया, दया, तुम्हें क्या हो गया है? लेकिन दयामयी चुप रही। कुछ क्षण बाद उमा प्रसाद ने अपनी पत्नी से पूछा, दया, क्या तुम्हें यह सच लगता है? क्या तुम मेरी दया नहीं हो? क्या तुम सचमुच देवी हो? दया ने आखिर में कहा, नहीं, मैं तुम्हारी पत्नी के अलावा कुछ नहीं हूं। मैं दया के अलावा कुछ नहीं हूं। मैं देवी नहीं हूं। मैं काली नहीं हूं। उमा प्रसाद ने अपनी पत्नी को चूमा और कहा, यदि यह सच है तो हम यहां से भाग जाएंगे। हम कहीं दूर जाकर किसी और जगह पर रहेंगे जहां हमें कोई न पा सकेगा। हाँ, चलते हैं, लेकिन हम कैसे जाएंगे? मैं सब कुछ व्यवस्थित कर दूंगा, हालांकि मुझे कुछ समय चाहिए। कब? हम कब जाएंगे? चलो जल्द ही भाग चलते हैं, नहीं तो मैं नहीं बचूंगी। अगर मैं नहीं भी मरी तो निश्चित रूप से पागल हो जाऊंगी।
चिंता मत करो दया, मुझे सात दिन दो। आज शनिवार है, मैं अगले शनिवार को तुमसे मिलने आऊँगा और हम इस घर को हमेशा के लिए छोड़ देंगे। मेरी प्रिया, तुम्हें अगले सात दिनों में दृढ़ रहना होगा। ठीक है, उमा प्रसाद ने कहा। मैं अभी चलता हूँ, कोई हमें देख सकता है। उसने अपनी प्यारी पत्नी को गले लगाया और बाहर अंधेरे में गायब हो गया। अगली सुबह जब दयामयी की पूजा की रस्में समाप्त हो रही थी, लगभग अस्सी वर्ष का एक वृद्ध व्यक्ति प्रार्थना कक्ष में चला गया। उसकी बूढ़ी आंखों से अश्रुधारा गिर पड़ी। दयामयी के मंदिर के सामने दंडवत करते हुए उन्होंने कहा, माँ, मैंने जीवन भर आपकी पूजा की है। मैं आज मुसीबत में हूं माँ, कृपया इस भक्त पर दया करो। दयामयी ने भाव शून्य होकर बूढ़े आदमी को देखा। पुजारी ने कहा, क्यों भाई, तुम्हें क्या परेशान कर रहा है? मेरे पोते को पिछले कुछ दिनों से तेज बुखार है। डॉक्टर ने आज सुबह उम्मीद छोड़ दी। यदि मेरे पोते की मृत्यु हो जाती है तो मेरा वंश नहीं बचेगा। मैं अपने पोते के जीवन पर मां की दया चाहता हूं। मैं उसे भीख मांगता हूं। काली किंकर जो मंत्रों का जाप कर रहा था, स्पष्ट रूप से बूढ़े व्यक्ति के आग्रह पर हिल गया। वह दयामयी की ओर मुड़ा और बोला, मां, आपको बूढ़े के पोते को बचाना होगा। फिर वह बूढ़े आदमी की ओर मुड़ा और कहा, अपने पोते को लाओ और उसे माता के पवित्र चरणों में छोड़ दो। मौत भी इस कमरे की दहलीज पार नहीं कर सकती। यह सुनकर बूढ़े को ऐसा लगा जैसे उसके कंधे से कोई भार उतर गया हो। उसने अपनी छड़ी का सहारा लिया और घर की ओर चल पड़ा। कुछ देर बाद बूढ़ा अपनी विधवा बहू के साथ लौटा, जिसने बीमार बच्चे को उठाया हुआ था। मरणासन्न बच्चे को दयामयी के चरणों के पास रखा गया। समय समय पर पुजारी एक बर्तन से बच्चे के कांपते होंठों के बीच कुछ चरणामृत डालते थे। बच्चे की मां एक युवा विधवा थी, जिसकी उम्र लगभग दयामयी के समान ही थी। उसके चेहरे पर दर्द और दुख ने दयामयी में उसके प्रति सहानुभूति की प्रबल भावना जगाई। वह बेहोश बच्चे की ओर मुड़ी और उसकी आंखों से आंसू छलक पड़े। अपने मन में पूरी गंभीरता के साथ उसने प्रार्थना करना शुरू कर दिया। हे भगवान, मुझे नहीं पता मैं कौन हूं। एक देवी, एक नश्वर महिला, काली या दया, लेकिन मैं जो भी हूं, कृपया इस बच्चे को बचाओ, इस गरीब बच्चे को बचाओ। दयामयी की आंखों में आंसू देखकर वहां मौजूद सभी लोग एक स्वर में कहने लगे, मां ने बच्चे पर दया की है, मां ने बच्चे पर दया की है, वह रो रही है। कृपालु माता की जय, मां काली की जय।
काली किंकर नए उत्साह के साथ अपने मंत्रों का जाप करते रहे। जैसे जैसे दिन चढ़ता गया, बीमार बच्चे की हालत में धीरे धीरे सुधार होता गया। जैसे ही शाम ढलने लगी, वहाँ के लोगों ने कहा कि बच्चा अब खतरे से बाहर है और उसे घर ले जाया जा सकता है। दयामयी के मृत्यु के जबड़े से एक बच्चे को वापस छीनने की खबर दूर दूर तक फैली, यहाँ तक कि उसके देवी अवतार होने की खबर से भी ज़्यादा तेज़ी से। अगली सुबह एक और ग्रामीण अपनी बेटी को बचाने के लिए उसके पास पहुँचा, जो पिछले तीन दिनों से प्रसव पीड़ा में थी और मौत के करीब थी। काली किंकर ने कहा, यह कोई समस्या नहीं है। माँ के चरणों से कुछ चरणामृत लें और अपनी गर्भवती बेटी को खिलाएँ, वह ठीक हो जाएगी। आदर भाव में चरणामृत पात्र को सिर पर उठाकर अश्रुपूरित भक्त चला गया। कुछ घंटों बाद खबर आई। ज़ाहिर है, दिव्य औषधि खिलाए जाने के कुछ ही मिनटों के भीतर भक्त की बेटी ने सुरक्षित रूप से एक सुंदर और स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया। शनिवार आया। आज रात उमा प्रसाद अपनी पत्नी के साथ फरार हो जाएगा। उन्होंने सभी ज़रूरी इंतज़ाम कर लिए थे। उन्होंने कुछ पैसे जमा किए थे। वह मुर्शिदाबाद, राजमहल, बुर्दवान या इतने बड़े पड़ोसी शहर में भागने की गलती नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसी जगहों पर पूछताछ ज़रूर की जाएगी। इसके बजाय वह नाव लेगा और पश्चिम की ओर जाएगा। कहाँ पे? उन्होंने अभी फैसला नहीं किया था, या तो भागलपुर या मुंगेर। उसे वहाँ नौकरी की तलाश करनी होगी। उनके पास इतना पैसा था कि वह यात्रा का खर्च वहन कर सके। उनकी पत्नी के गहने अगर बेचे जाते तो उन्हें लगभग दो साल तक चलने के लिए पर्याप्त धन मिलता। क्या वह दो साल में नौकरी सुरक्षित नहीं कर पाएगा? बेशक वह होगा, कुछ भी असंभव नहीं था। उमा प्रसाद ने अपने मन में ऐसे ही विचारों की बाजीगरी करते हुए दिन बिताया। उस शाम उन्होंने भक्तों द्वारा अपनी पत्नी की पूजा देखने की योजना बनाई। उसने अभी तक इन शाम के अनुष्ठानों को नहीं देखा था। जब शंख बजने लगे तो वह घर से निकलकर गाँव के छोर की ओर चला गया। यह शाम भ्रांति रूप से बनी देवी की अंतिम पूजा थी। आज शाम वह अवमानना करते हुए इसे दूर से देखता। उमा प्रसाद ने पुजारी के चेहरे पर अभिव्यक्ति की कल्पना करने की कोशिश की कि जब अगली सुबह उन्हें पता चलेगा कि देवी गायब हो गई है तो क्या होगा। जब रात हो गई और घरवाले गहरी नींद में सो रहे थे, उमा प्रसाद चोरों की तरह चुपके से अपने कमरे से निकला और सावधानी से प्रार्थना कक्ष की ओर बढ़ा। उसने धीरे से दरवाज़ा खोला और कमरे में दाखिल हुआ। एक कोने में दिया जल रहा था। उमा प्रसाद दयामयी के बिस्तर तक गए और उसे सोते हुए पाया। उन्होंने हल्के से अपनी पत्नी को चूमा और उसे जगाने के लिए कोशिश की। दयामयी अपने बिस्तर पर बैठ गई। उमा प्रसाद ने कहा, दया, तैयार हो जाओ, हमें जाना है। हैरानी से देखते हुए दया ने कहा, कहाँ? कहाँ पे? हम अगले कुछ मिनट में जा रहे हैं और तुम मुझसे पूछ रही हो कि कहाँ? हम पश्चिमी राज्यों के लिए नाव लेकर जा रहे हैं। दया चुपचाप बैठी थी, सोचती रही। उमा प्रसाद ने कहा, चलो जल्दी करो, यह समय बैठकर सोचने का नहीं है, मैंने सारे इंतज़ाम कर लिए हैं, अब चलो भी। उसने अपनी पत्नी का हाथ पकड़ लिया और उसे बिस्तर से खींचने की कोशिश की। अचानक दया ने अपने पति की पकड़ से अपना हाथ छुड़ा लिया और कहा, मुझे ऐसे मत छुओ जैसे तुम अपनी पत्नी को छूते हो। क्या मैं तुम्हारी पत्नी हूँ या मैं सच में देवी हूँ? मुझे अब यकीन नहीं है। उमा प्रसाद हंसे और चूमने के लिए अपनी पत्नी को करीब खींचने की कोशिश की, लेकिन दया असहज रूप से कुछ दूर चली गई और बोली, नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। कौन जानता है कि तुम पर क्या विपत्ति आ जाए। उमा प्रसाद चौंक गए। उसने कहा, दया, क्या तुम भी पागल हो गई हो? इतने लोग ठीक हुए हैं, ये आप कैसे समझाएँगे? हर दिन सैकड़ों भक्त मेरी एक झलक पाने के लिए आते हैं, क्या हर कोई पागल है? उमा प्रसाद ने अपनी पत्नी के साथ तर्क करने की पूरी कोशिश की। उन्होंने याचना की, उससे विनती की, लेकिन दया एक ही बात बार बार कहती रही, मुझे आपके मार्ग में कोई बाधा नहीं दिख रही है। शायद मैं तुम्हारी पत्नी नहीं हूं। क्या होगा अगर मैं वास्तव में एक देवी हूं? अंत में उमा प्रसाद ने कहा, यदि तुम वास्तव में एक देवी होती तो इतनी कठोर हृदयी नहीं होती। मैं तुमसे कितनी देर से मिन्नतें कर रहा हूं। अगर इससे तुम्हारा हृदय नहीं पिघला तो और किससे होगा? रोते हुए दयामयी ने कहा, प्राणप्रिय, क्या तुम नहीं समझते मैं ऐसा क्यों कह रही हूं? कुछ और मिन्नतों के बाद उमा प्रसाद अपनी पत्नी को अपने साथ आने के लिए मनाने में कामयाब हो गए। नदी के किनारे एक नाव उनका इंतजार कर रही थी, लेकिन कुछ दूर चलने के बाद दयामयी अचानक रुक गई और आत्मविश्वास से भरे स्वर में कहा, मैं नहीं जाऊंगी। उमा प्रसाद ने फिर उसे तर्क करने की कोशिश की, लेकिन उसने कहा, अगर मैं वास्तव में देवी हूं तो हम यहां क्यों नहीं रहते? इन लोगों की भक्ति स्वीकार करते हैं। हमें भागने की आवश्यकता क्यों है? हम इतने सारे लोगों का दिल कैसे तोड़ सकते हैं? मैं नहीं भागूंगी, चलो वापस चलते हैं। उमा प्रसाद अपने धैर्य की सीमा तक पहुंच चुके थे। उन्होंने पीड़ा भरे स्वर में कहा, मैं वापस नहीं जा रहा हूं। अगर तुम वापस जाना चाहती हो तो तुम्हें अकेले ही जाना होगा। दया ने कहा, ठीक है।
दोनों प्रेमी इतने परेशान थे, एक हज़ारों लोगों की निराशा और निराशा की स्थिति में छोड़ने की संभावना पर, दूसरा अपने प्रिय जीवन साथी की अडिगता पर। फिर वे एक दूसरे से दूर चलते चलते अंधेरे में गायब हो गए। उमा प्रसाद के अलावा घर में सिर्फ़ एक और व्यक्ति था जो दयामयी को काली का अवतार नहीं मानता था। वह थी खोका की माँ हरसुंदरी। शुरुआत में दयामयी उसके पास जाती और रोती। हरसुंदरी उसे यह कहते हुए सांत्वना देती थी, रो मत बहन, इस उम्र में बहुत अधिक धर्मपरायणता ने खोका के दादा को वास्तविकता से अंधा बना दिया है। वे पागल हो गए हैं। उस भयानक रात को दो हफ़्ते बीत चुके थे। तीसरे हफ़्ते में खोका को तेज बुखार आया। हर गुजरते दिन के साथ बच्चे की हालत बिगड़ती चली गई। डॉक्टर आए, लेकिन काली किंकर ने उन्हें वापस भेज दिया। उन्होंने कहा, मेरे घर में स्वयं माता का पवित्र वास है। उसने दर्जनों लाइलाज बीमारियों को ठीक किया है। हमें डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है। हरसुंदरी ने अपने पति तारा प्रसाद से विनती की, हमारे बेटे को डॉक्टर के पास ले जाइए, वरना वह नहीं बचेगा। दया उसका इलाज नहीं कर पाएगी। तारा प्रसाद अपने पिता के प्रति अत्यंत समर्पित थे। उनके लिए उनके पिता के आदर्श और विश्वास और देवी का आशीर्वाद सर्वोपरि था। उन्होंने अपनी पत्नी से कहा, ऐसी बातें मत कहो, नहीं तो माँ खोका से कुपित हो जाएँगी। मुझे विश्वास है कि वे उसे ठीक कर देंगी। लेकिन खोका की माँ के बार बार मिन्नत करने के कारण काली किंकर ने एक बार दया से पूरी विनम्रता से पूछा, माँ, क्या हमें खोका के इलाज के लिए डॉक्टर को बुलाने की ज़रूरत है? दया ने कहा, नहीं, मैं उसे खुद ठीक कर दूँगी। तारा प्रसाद की तरह काली किंकर को भी राहत मिली। एक दिन हरसुंदरी ने अपनी एक नौकरानी को खोका के रोग के लक्षणों का विस्तृत विवरण और दवा के लिए अनुरोध के साथ डॉक्टर के घर भेजा। डॉक्टर ने अपनी जीभ को काटा, कानों को छुआ और दासी से कहा, जब देवी ने स्वयं कहा है कि बच्चे को ठीक कर देगी तो मैं इसमें हस्तक्षेप करने वाला कौन होता हूँ? धीरे धीरे एक समय आया जब हरसुंदरी ने जिस किसी से भी मुलाकात की, उससे विनती की, कृपया मुझे कुछ दवा दें, मेरा बेटा मरने वाला है। लेकिन सबका जवाब यही रहा, ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए, तुम क्यों चिंतित हो? दयालु देवी स्वयं आपके बच्चे का इलाज करने वाली है। खोका की हालत बिगड़ती गई और वह लगातार प्रलाप की स्थिति में चला गया। दयामयी ने कहा, खोका को मेरे पास लाओ। दयामयी दिन भर खोका को गोद में लिए बैठी रही। ऐसा लग रहा था कि बीमार बच्चे को कुछ राहत मिल रही है, लेकिन रात होते होते उसकी हालत बेहद गंभीर हो गई। अपने पूरे दिल से दयामयी ने उस बच्चे को आशीर्वाद दिया, उस पर अपना सारा प्यार बरसाया, उसे रात भर अपने सीने से लगाए रखा। लेकिन उसी रात दयामयी की बाहों में खोका की मृत्यु हो गई। दयामयी का सामना सबसे पहले तारा प्रसाद ने किया था। उन्होंने कहा, दुष्ट राक्षसी, तुम्हें मेरे बेटे को खा जाना था, है ना? तुम उसे जाने नहीं दे सकती थी। हरसुंदरी को सदमा पहुंचा था। जब उसे होश आया तो उसने दयामयी से केवल एक ही बात कही, तुम कोई देवी नहीं हो, तुम चुड़ैल हो, बच्चे खाने वाली चुड़ैल के अलावा और कुछ नहीं। तुमने मेरा खोका खा लिया। काली किंकर दयामयी के पास आंखों में आंसू लिए आए और कहा, मां, हमारे खोका को कृपया हमारे पास वापस ले आओ। उसका शरीर अभी सड़ना शुरू नहीं हुआ है, कृपया उसे वापस ले आओ मां। दयामयी रो पड़ी। प्रार्थना कक्ष में अकेले उसके सामने बच्चे की लाश थी। उसने पहले गुस्से में यमराज को बच्चे के जीवन को उसके शरीर में बहाल करने का आदेश दिया। जब उससे काम नहीं बना तो उसने यमराज से गुहार लगाई, लेकिन ब्रह्मांड की सबसे शक्तिशाली देवी की दलीलों से भी मृत जीवित नहीं हुआ। अंत में खोका का शव हटा दिया गया। उस दिन उसकी कोई पूजा नहीं की गई थी। कोई भी भक्त एक झलक पाने या उन्हें श्रद्धांजलि देने नहीं आया था। पिछले दिन के फूलों और मिठाइयों के ढेर के बीच दयामयी पूरे दिन और पूरी रात प्रार्थना कक्ष में बैठी रही। अगली सुबह जब काली किंकर ने प्रार्थना कक्ष का दरवाजा खोला तो उन्हें देवी छत से गले से लटकी हुई मिली। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे।